Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture of cosmetic part 8, our topic is a powders. कि जो पाउडर डोजेस फॉर्म है अलग-अलग COSMETICS के अंदर के उनके इंट्रोडक्शन हम देखें, देखेंगे, फिर INGREDIENTS, फिर वही INGREDIENTS के रोल, टाइप ऑफ POWDERS की जो यूज होते हैं COSMETICS के अंदर और उनके standard formula. So let's start in this lecture. The information given in this video lecture is for examination purpose only for pharmacy student. The images and content used for purpose of detailed explanation of marketed formulation with students. Our content of this lecture is not promoting any brand or products. The information is for improve the knowledge of cosmetic product with a pharmacy students. PharmaRocks mobile application is now available. Download their PharmaRocks Android application on Google Play, where you will find the GPAT test series, Pharmacist, DI, NIPER, video lectures, study material in printed and PDF format. So download their PharmaRocks Android application on Google Play. Subscribe channel and press on the bell icon and never miss any video of PharmaRocks. So, uh, जो रूटीन लाइफस्टाइल के हम अंदर हम अलग-अलग फेमस POWDERS के अलग-अलग ब्रांड्स यूज़ करते हैं कि लाइक संतूर है, सिंथॉल है, Boro Plus, Johnson Baby, Pond's Dream Flower वगैरह जो है वह काफ़ी फेमस ब्रांड है कि सभी ने, अ, इस तरह की जो कॉस्मेटिक प्रिपरेशंस के अंदर ये सब ब्रांड्स यूज़ की ही होगी। सो, इसी के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे आज के ये VIDEO LECTURE में। सो, जो कॉस्मेटिक POWDERS है वो क्या है, तो उसके सबसे पहले डेफिनेशन की एग्जाम में पूछा जाता है कि write a short note on cosmetic POWDERS। So काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके लिए ये कॉस्मेटिक, और उसमें से आज का ये जो पार्ट है हमारा वो है और specially on a cosmetic POWDERS। So cosmetic POWDERS का मेन पर्पस क्या है, तो मेन होता है कि to beautify the face, okay, और मेनली हम उसको अप्लाई करते हैं टॉपिकली, ओके, टॉपिकल प्रिपरेशंस भी हम कह सकते हैं और cosmetic preparations for the skin, कि जो SKIN के लिए जितनी भी कॉस्मेटिक प्रिपरेशंस है उसके अंदर में आएगा ये cosmetic POWDERS। So face POWDER is a cosmetic product apply to the face to serve different function, typically the beautify the face. चेहरे को सुंदर करने के लिए हम अलग-अलग ये POWDERS के ब्रांड्स यूज करते हैं सीजन वाइज, और उसका मेन पर्पस होता है beautify the face. Topically SKIN ऊपर अप्लाई किया जाता है। उसका ओरिजिनेशन है फ्रॉम द इजिप्ट, ओके। सबसे पहले उसका ओरिजिन कहाँ पे रहा कॉस्मेटिक POWDERS का, तो ये आपको याद रखना है, इजिप्ट के अंदर सबसे पहले POWDERS यूज होना स्टार्ट हुए एज अ कॉस्मेटिक।
After that face powder has different social use across the culture and in modern times. So अभी जो लेटेस्ट मॉडर्न लाइफस्टाइल के अंदर जो FACE POWDER है उसके अलग अलग यूज़ है। ओके, सोशली हम यूज़ करते हैं उसको। It is typically use to set makeup. Specially हम मेकअप को सेट करने के लिए यूज़ करते हैं। Brighten the skin of the our face and contour the face. तो इसके लिए हम अलग-अलग कॉस्मेटिक पाउडर्स के ब्रांड्स यूज़ करते हैं। These are categorize as a face powder, body powder and third is the compact powder. Okay, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है कंटेनर कि जिसके अंदर ये आप, अ, जो क्रीम कलर का जो देख रहे हो वो पाउडर है जिसको हम कहते हैं कॉम्पैक्ट। उसके बाद ये जो डर्मिकूल वगैरह जो ब्रांड्स होती है वो आएगा इन्हें BODY POWDER के अंदर की आप, अ, बॉडी के सभी पार्ट्स पे उसको अप्लाई कर सकते हैं। एंड स्पेशली ये जो पॉन्ड्स ड्रीम फ्लावर, तो वो जो ब्रांड जो आप यूज़ करते हो वो कही जाएगी FACE POWDER। तो कॉस्मेटिक पाउडर्स के मेन तीन कैटेगरी पड़ती है, एक तो FACE POWDER, BODY POWDERS and compacts. BODY POWDER के अंदर एक और इंक्लूड हो जाता है जो, जो हम BABY POWDERS यूज़ करते हैं, तो वो हम देखेंगे आगे लेक्चर के अंदर। So what are the ideal properties of a powder, ये जो है वो खास एग्जाम में पूछा जाता है कि जब आपको शॉर्ट नोट पूछी जाती है एग्जाम के अंदर कि write a short note on powder dosage form which are use as a cosmetic, तो सबसे पहले उसका आपको लिखनी पड़ती है डेफिनेशन, डेफिनेशन के बाद उसके टाइप, और टाइप के बाद आपको डिस्कस करनी होती है ideal properties of a cosmetic powders. तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि must have a good covering power so can hide the skin, uh, blemishes like any type of mark, spot and discoloration. मतलब कि आपके चेहरे पे फेस ऊपर समझो कि कोई मार्क है, ओके, फिर स्पॉट है, फिर डिसकलरेशन है, ओके, मतलब कि कलर डिफरेंस है चेहरे पर और आपके बॉडी के अदर पार्ट्स के साथ समझो कि कलर डिफरेंस है जिसको हम डिसकलरेशन कहते हैं, चेहरे का हो जाता है कई बार कि धूप के कारण, दूसरे कोई एलर्जी के कारण कई बार इस टाइप के डिसकलरेशन होते हैं फेस का। तो जो भी स्किन है उसको, अ, जो ब्लेमाइसिस है, स्किन ब्लेमाइसिस को अच्छे से हाइड करना चाहिए। तो ये मार्क्स होते हैं अलग-अलग स्पॉट, कलर, सबको अच्छे से हाइड करना चाहिए आपका ये पाउडर। साथ में ज़रूरी है कि प्रॉपर अधेरेंस प्रॉपर्टी, मतलब कि आप जब उसको लगाते हो तो लॉन्ग टाइम तक आपके चेहरे पे वो रहना चाहिए। Should adhere perfectly to the skin and not blow off easily. Blow off मतलब कि वहाँ से रिमूव हो जाना, ओके। कि समझो कि आपने चेहरे पे ये FACE POWDER तो लगाया, बट समझो कि आधा घंटा एक घंटे के बाद वो वहाँ से ब्लो ऑफ हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, तो फिर उसका जो मेन फंक्शन है वो काम नहीं करेगा कि hide the skin blemishes. After that must have a absorbent property, absorbent property होनी चाहिए। Must have a sufficient slip to enable the powder to spread on the skin by the puff. समझो कि कोई आप पफ यूज़ करते हो या फिर नॉर्मली आपके हैंड से भी आप जब पाउडर को आपकी स्किन ऊपर स्प्रेड करते हो तो इजीली वो स्प्रेड हो जाना चाहिए, उसी के इसलिए उसके पास अच्छी होनी चाहिए प्रॉपर्टी, स्लीप प्रॉपर्टी, ओके, कि अच्छे से आपके चेहरे पे वो स्लीप हो सके और उसको आप इजीली आपके चेहरे पे कवर कर सको, उसका एक लेयर तैयार कर सके। Then the finish given to the skin must be perfectly on matte और पीच लाइक कैरेक्टर, कि समझो कि आपको पीच लाइक फिनिश चाहिए या फिर मैट फिनिश चाहिए चेहरे पे, तो वो परफेक्टली आपके चेहरे पे बनना चाहिए by using this type of cosmetic powders. और लास्ट में है कि, अ, मेन तो कोई टॉक्सिक इफेक्ट नहीं होनी चाहिए, एलर्जी नहीं होनी चाहिए, ओके। तो ये एक खास इंपॉर्टेंट है कि आप समझो कि कोई FACE POWDER लगाते हो या फिर कोई दूसरा कोई भी टाइप का पाउडर यूज़ करते हो तो टॉक्सिसिटी नहीं होनी चाहिए उससे और कोई टाइप की एलर्जी नहीं होनी चाहिए। तो ये होनी चाहिए अलग-अलग ideal properties of a powder. आगे जानते हैं अलग-अलग रॉ मटेरियल, मतलब कि जो इंग्रेडिएंट्स है। सो स्टार्ट करेंगे कवरिंग प्रॉपर्टीज़ की, जो कवरिंग प्रॉपर्टी हमें चाहिए FACE POWDER के अंदर या फिर जितने भी अलग-अलग कॉस्मेटिक पाउडर से, तो वो हमें कौन से इंग्रेडिएंट देंगे। तो एक है titanium dioxide, after that zinc oxide, kaolin and zinc stearate. तो ये होगा आपके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए भी पूछा जा सकता है कि which of the following ingredient provide the covering property in a powder dosage form which are use in a cosmetic. मतलब कि जो कॉस्मेटिक के अंदर हम पाउडर यूज करते हैं उसके अंदर जो हमें कवरिंग प्रॉपर्टी चाहिए वो कौन से इंग्रेडिएंट्स देंगे। तो आपको ये चार इंग्रेडिएंट्स याद रखने हैं। पहला है titanium dioxide, second is zinc oxide, third ingredient kaolin and जो फोर्थ इंग्रेडिएंट हुई है वो है जिंक स्टीयरेट। आगे जो नेक्स्ट है वो प्रॉपर्टी है अधेसन प्रॉपर्टी, के आपकी स्किन ऊपर जो आपका FACE POWDER है या फिर नॉर्मल जो भी आपका दूसरे कोई पाउडर यूज़ करते हैं कॉस्मेटिक, तो लॉन्ग टाइम तक आपकी जो स्किन है उस पर रहना चाहिए adhere, adhere on a skin. तो ये प्रॉपर्टी प्रोवाइड करने के लिए हम अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर मिक्स करेंगे, like magnesium stearate, talc, magnesium and calcium salt of myristic acid. तो ये जो इंग्रेडिएंट्स है वो प्रोवाइड करेंगे adhesion property to our powder dosage form of a cosmetic. उसके बाद एक और प्रॉपर्टी है वो है स्लिप एंड सॉफ्टनेस प्रॉपर्टी की, जो हमने बात की कि स्लिप एंड सॉफ्टनेस प्रॉपर्टी के कारण आपका जो पाउडर है वो आपके फेस ऊपर, ओके, या फिर आपकी जो स्किन है उस पर अच्छे से स्लिप होके पूरा, अ, जो एरिया जो है वो अच्छे से कवर करे। मेन इंपॉर्टेंट है कि एरिया कवर करे अच्छे से, आप उसको स्प्रेड कर पाओ इजीली ऑन your face. तो उसके लिए ज़रूरी है ये स्लिप एंड सॉफ्टनेस प्रॉपर्टी, और वो प्रॉपर्टी प्रोवाइड करेंगे हमें जिंक एंड मैग्नीशियम, अ, अनडिकेनेट, उसके बाद एल्यूमिनियम हाइड्रोसिलिकेट, ओके। तो ये इंग्रेडिएंट और सबसे वाइडली ये यूज़ होता है एल्यूमिनियम हाइड्रोसिलिकेट की, जो हमें प्रोवाइड करता है स्लिप एंड सॉफ्टनेस प्रॉपर्टी। तो ये खास आपको याद रखने हैं सभी प्रॉपर्टीज, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए खास इंपॉर्टेंट है। आगे जो हमारा इंग्रेडिएंट है वो है एब्जॉर्बेंसी प्रॉपर्टी, कि जिसके लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है ये स्टार्च, ओके। तो स्टार्च एब्जॉर्बेंस प्रॉपर्टी प्रोवाइड करता है, एब्जॉर्बेंट के तौर पे काम करते हैं। फिर colloidal kaolin, bentonites, precipitated chalk, ये जो इंग्रेडिएंट्स है ये चार वो प्रोवाइड करेंगे absorbent property to cosmetic powders. After that next is the peach like finish, okay. जो हमें पीच लाइक फिनिश चाहिए कोई पाउडर्स के अंदर, तो उसके लिए ज़रूरी है कि राइस स्टार्च आप उसके अंदर यूज़ करो, सिलिका यूज़ करें, पाउडर्ड सिल्क एंड, अ, ये जो तीन इंग्रेडिएंट्स खास आपके इंपॉर्टेंट है कि जो पीच लाइक फिनिश चाहिए, तो आप देख सकते हो कि ये राइस स्टार्च हम यूज़ करते हैं कि जब फार्मूला डिज़ाइन की जाती है तो, अ, राइस स्टार्च मिक्स किया जाता है कि जिसको अच्छे से फाइनली डिवाइडेड पाउडर होता है वो, कि जो यूजुअली रहती है उसकी साइज 120 मैस। तो एकदम फाइन पाउडर चाहिए कि जो आप कॉस्मेटिक प्रिपरेशंस बनाते हो पाउडर डोजेस फॉर्म, सिलिका भी इस तरह से and powdered silk. Next ingredient जो हमें इंपॉर्टेंट है वो है फ्रोस्टेड लुक के लिए। फ्रोस्टेड लुक मतलब कि जो, अ, एकदम ग्लोसी अपीयरेंस आपके स्किन ऊपर अच्छे से मिलता है, एक शाइनीनेस मिलती है, ओके, ग्लोसी, फिर शाइनीनेस अच्छे से आपके चेहरे पे वो कवर हो जाए, तो उसके लिए जो लुक तैयार होता है उसको हम कह सकते हैं फ्रोस्टेड लुक। तो इसके लिए ज़रूरी होते हैं मिक्स करना guanine, bismuth oxychloride, mica, zinc, aluminium etcetera. तो ये जो इंग्रेडिएंट्स है ज़रूरी है, okay, for the frosted look. After that ज़रूरी है अच्छे कलर्स ऐड करना। कलर्स में फेमस है iron oxide, compound of iron oxide that are use as a colouring agent in some cosmetic. कि जो आयरन ऑक्साइड के अलग-अलग कंपाउंड्स है वो हम ऐड करते हैं। उसके बाद they are also use as a metal polish call jeweller, jeweller rug and well known in their crude form as a rust. Although iron oxide, uh, occurs naturally, the forms used in cosmetics are synthetic. Iron oxide जो हम सिंथेटिकली जो तैयार किया होता है वो हम यूज़ करते हैं इन्हें कॉस्मेटिक। तो ये है कलर्स के अंदर आयरन ऑक्साइड, और जो हमने अलग-अलग फार्मास्यूटिकल्स कलर पढ़े थे तो इसमें से जो अलग-अलग परमिटेड कलर्स होते हैं वो सब कलर्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं इन्हें powder. Next is perfume in a cosmetic के अलग-अलग नेचुरल परफ्यूम्स, फ्लावर्स के जो फ्लेवर्स होते हैं, प्लांट ओरिजिन के एंड एनिमल सोर्स के अलग-अलग परफ्यूम्स भी मिक्स किया जाते हैं for the provide proper fragrance. Okay, एक फ्रेगनेंस एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज है कि जो इम्पोर्टेंट है for this type of powders, because cosmetic preparations के अंदर जितने भी COSMETICS यूज़ की जाती है उसके अंदर ये जो है वो एक की इंग्रेडिएंट है कि जिससे जो भी प्रोडक्ट है उसकी एक तो ब्रांड, अ, डेवलप होती है, उसके क्वालिटी एज वेल एज उसके अंदर कौन सा फ्लेवर है, कौन सा उसका फ्रेगनेंस है, उससे काफ़ी उसके प्रोडक्ट की इमेज जो है वो अच्छी बनती है। तो इसके लिए ज़रूरी है कोई प्रॉपर अलग ब्रांड इमेज, अ, तैयार करने के लिए स्पेशली परफ्यूम्स यूज़ किए जाते हैं इन्हें कॉस्मेटिक प्रिपरेशन की, जिससे जो भी प्रोडक्ट है उसकी अलग से एक ब्रांड इमेज बनके तैयार होती है। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पाउडर्स के अंदर कि जो FACE POWDER है उसके तीन टाइप है, सॉरी, अ, चार टाइप होंगे, loose face powder, compact face powder, talcum powder and BB powder. कि जो हम FACE POWDER यूज़ करते हैं अलग-अलग, तो एक तो लूज FACE POWDER होंगे, compact face powder, talcum powder and BB powder. तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले FACE POWDER के अंदर the essential feature of a good FACE POWDER includes the covering power कि जो हमने आगे बात की, slip, adhesiveness, absorbency, bloom, colouring and perfuming. Colour भी इंपॉर्टेंट है, परफ्यूमिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उसकी कवरिंग पावर। ओके, तो ये है उसके essential feature of a good FACE POWDER. एक है ज़रूरी अधेसिवनेस कि अच्छे से आपके फेस ऊपर लॉन्ग टाइम तक वो अधेर रहता है। अ, फिर एब्जॉर्बेंसी कि समझो कि पसीना वगैरह होता है आपको तो वो भी वो अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेना चाहिए and have a good bloom. So FACE POWDER के जो टाइप्स है, in that light type, medium type and heavy type. तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले हम लाइट पाउडर्स की। उसकी जो फॉर्मूला है कि जिसके अंदर टैल्क यूज़ होता है 63 ग्राम, केओलिन आप यूज़ करते हो 20 gram, calcium carbonate 5 gram, zinc oxide 5 gram, zinc stearate also 5 gram, magnesium carbonate 1 gram, colour 0.5 gram and perfume is also 0.5। So main उसका जो की इंग्रेडिएंट रहता है वो रहता है टाल्क। ओके, कि जिसके कारण इस पाउडर्स को हम टेलकम पाउडर भी इसी के कारण कहते हैं कि टाल्क यूज़ होता है और टाल्क पर से नाम बढ़ता है टेलकम। ओके, तो टेलकम पाउडर भी हम उस सबको कहते हैं। सो की इंग्रेडिएंट्स रहता है talc. So this is the official formula for the light powder. Second is the medium powder कि जिसके अंदर टाल्क की जो क्वांटिटी थोड़ी हम रिड्यूस करेंगे 39.7 और केओलिन उसके साथ, अ, ऐड करेंगे usually in same proportion. Calcium carbonate 5 gram, zinc oxide 7, zinc stearate 7 gram, magnesium carbonate 1 gram, colour 0.2 and perfume 0.6 gram. So light, uh, के बाद सेकंड है medium powder and third is the heavy powder. Heavy powder के अंदर देखो टाल्क की क्वांटिटी बहुत कम कर दी है हमने, अब 20 ग्राम ले रहे हैं। केओलिन लाइट 20 ग्राम, उसके बाद, अ, calcium carbonate 339 gram, zinc oxide 15 gram, magnesium stearate 5 and जो हम लास्ट में कलर ऐड करेंगे 0.5 and perfume is also 0.5 gram. तो अलग-अलग तीनों फार्मूला के सबसे पहले लाइट के लाइट FACE POWDER के अंदर टाल्क का प्रपोर्शन जो है वो सबसे ज़्यादा था, उसके बाद मीडियम के अंदर हमने ये वो मीडियम कर दी वैल्यू टाल्क की, और जो हैवी है उसके अंदर सबसे कम ओनली 20 ग्राम जो है वो हम, अ, टाल्क जो है वो यूज़ कर देंगे। यहाँ पे 20.0 है, इसलिए आपको ये इंग्रेडिएंट 20 ग्राम लेना है। सो ये हो गई हैवी पाउडर की फार्मूला कि जिसके अंदर केओलिन का प्रपोर्शन हम इंक्रीज करते हैं, कैल्शियम कार्बोनेट भी उसके अंदर इंक्रीज करते हैं एंड टाल्क की क्वांटिटी जो है वो रिड्यूस करते हैं compare to light and medium. Next है कॉम्पैक्ट FACE POWDER की जो अलग-अलग कॉम्पैक्ट FACE POWDER होते हैं कि जो COSMETICS के अंदर यूज़ किए जाते हैं, तो it is a dry powder which has been compressed into cake. कि समझो कि आपके पास ऐसे ड्राई पाउडर्स थे, ओके, आपने अच्छे से उसका एंगल ऑफ रिपोज वगैरह चेक करके, अ, उसको तैयार किया। आफ्टर that उसको अच्छे से सीव में से पायस करके उसको बनाया अच्छे से आपने फाइन फाइन पाउडर को फिर आप अच्छे से कोई, अ, पंचिंग मशीन के अंदर कर देते हो उसको प्रेस, तो वो पाउडर का तैयार हो जाएगा एक कॉम्पैक्ट, ओके, कि जिसको हम कहते हैं compact FACE POWDER। Okay, uh, the pressure for compaction is very important. The powder must be come off easily when rub with puff. कि ये जो अलग-अलग पफ दिए जाते हैं उसके साथ, तो पफ यूज़ करके जब भी आप, अ, अप्लाई करो तो इजीली वो जो पाउडर जो है वो पफ ऊपर आना चाहिए और वहाँ से पफ ऊपर से फिर आपके फेस या फिर आपकी स्किन ऊपर इजीली वो स्प्रेड होना चाहिए। तो इसलिए ज़रूरी है ये प्रेशर कि बहुत ज़्यादा भी आपको कॉम्पैक्शन नहीं देना है और not the very low. Medium compaction पे ये आपको काम करना है to prepare the compact FACE POWDER। Okay, यहाँ पे आप देख सकते हो अलग-अलग उसको एम्बोजिंग भी कर सकते हो कि आपको ब्रांड का कोई लोगो करना है, कोई स्पेशल डिज़ाइन तैयार करनी है on that product to provide any brand image. तो जब आप ये कॉम्प्रेस करते हो केक तैयार करने के लिए पाउडर की, उसी वक्त जो है वो ये एम्बोजिंग किया जाता है। They are also known as a pressed powder. Okay, compact powder के लिए दूसरा नाम क्या है? They also call as a pressed powder. Is a semi solid state of powder. Powder ही है बट ये एक टाइप के सेमी सॉलिड टाइप है उसका। Key ingredient being silicones and wax. Compact powder adds a light texture to your skin tone. Skin का जो टोन होता है उसको लाइट टेक्सचर प्रोवाइड करते हैं ये। फिर जब आपके चेहरे पे मेकअप करना होता है, ओके, तो मेकअप के पहले भी ये कॉम्पैक्ट पाउडर्स जो है वो अप्लाई किए जाते हैं to spread the makeup easily.
Generally is apply on the top of the foundation to give a hold to foundation layer. कि फाउंडेशन लेयर आपका लॉन्ग टाइम तक रहे उसके लिए भी आप कॉम्पैक्ट FACE POWDER जो है वो अप्लाई करते हैं। So this is regarding compact FACE POWDER. अब उसके अंदर कौन से बाइंडर्स यूज़ किए जाते हैं कि जब पाउडर डोजेस फॉर्म होता है और पाउडर में से ओके, जब भी उसको आपको करना होता है कॉम्प्रेशन, ओके, तो कॉम्प्रेशन के लिए एक ज़रूरी होता है कि इंग्रेडिएंट बाइंडर। तो अलग-अलग जो बाइंडर हम यूज़ करते हैं ये कॉम्पैक्ट FACE POWDER बनाने के लिए, तो वो जान लेते हैं। सबसे पहले ड्राई बाइंडर के अंदर zinc and magnesium stearate, oil binders के अंदर वाटर रिपेलेंट के तौर पे mineral oil, isopropyl myristate, lanolin के डेरिवेटिव्स यूज़ करेंगे। वाटर सॉल्युबल बाइंडर्स के अंदर पीवीपी, सीएमसी, पीवीपी मतलब polyvinyl, polyvinyl pyrrolidine, carboxy methyl cellulose, normal cellulose, acacia tragacanth के जो हम नॉर्मल बाइंडर यूज करते हैं वही है सब। इमल्सन्स बाइंडर के अंदर triethylamine stearate and glycerol monostearate. तो दोनों ये जो स्टीयरेट की एक triethylamine stearate and glycerol monostearate हम यूज करेंगे। तो ये जो बाइंडर्स में से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो आपको अच्छे से याद रखने होंगे ये सभी बाइंडर्स की जो हम, अ, COMPACT POWDER के अंदर यूज करते हैं। नेक्स्ट है अब talcum powder. It is use as a absorbent for making the skin from the excess moisture. Talcum powder जब हम यूज करते हैं कि जब आपकी स्किन कैसी है कि जो एक्सेस मॉइस्चर प्रो-, अ, प्रोड्यूस करती है आपके फेस ऊपर, ओके, तो उस वक्त हम वो जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब करने के लिए हम ये टेल्कम पाउडर यूज करते हैं। Light magnesium carbonate is added to mix the perfume. तो यहाँ पे ये जो ग्रीन कलर है यहाँ से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन निकल सकता है कि which of the following ingredient is use to mix the perfume in a talcum powder. There is a light magnesium carbonate. Talcum powder is made from talc, a mineral made of mainly of the element magnesium, silicon and oxygen. As the powder is, it absorbs the moisture well and helps to cut down the friction, making it useful for keeping skin dry and helping to prevent rashes. अब क्या होता है कि टेल्कम पाउडर्स के कारण आपकी स्किन जो है वो, अ, प्रिवेंट होती है फ्रॉम the rashes, because कई बार, अ, एक्सेसिव मॉइस्चर और उसके कारण कई बार जो फ्रिक्शंस होते हैं, ओके, तो उसके कारण स्किन ड्राई भी होती है कई बार, और और वहाँ पे क्या होता है फिर रैशेस होने के स्टार्ट हो जाते हैं। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए जो है हम टेलकम पाउडर्स जो है वो नॉर्मली यूज़ किए करते हैं। आफ्टर that talcum powder की जो फार्मूला है कि zinc oxide 50 gram, zinc stearate 50 gram, chlorhexidine diacetate 3 gram, light magnesium carbonate 100 gram. फिर टाल्क यूज़ किया जाएगा सबसे ज़्यादा 797 ग्राम एंड परफ्यूम 0.2 ग्राम। तो ये हो जाएगी फॉर्मूला आपकी टोटल 1000 ग्राम के लिए अराउंड 797 इंटू थ्री आपका होगा 800, फिर ये 900, 950 एंड टोटल 1000 ग्राम की ये फॉर्मूला आपकी तैयार हो जाती है। So this is regarding, uh, talcum powder की जो फॉर्मूला है। उसके बाद जो हम BODY POWDER यूज़ करते हैं कि जो थ्रू आउट द बॉडी, uh, आप यूज़ कर सकते हैं कि like Nycil, Germ Expert, Cool and Classic, uh, जो हम पाउडर यूज़ करते हैं, डर्मिकूल भी है, बोरो प्लस है, ओके। तो it consist of, uh, mainly talc with small portion of metallic stearate, precipitate chalk, magnesium carbonate की जो लाइट यूज़ करते हैं हम। Uh, talcum body powders containing antiseptic substance are also use for prickly heat and fungus infection की जो प्रिकली हीट पाउडर हम यूज़ करते हैं कि जो नाइसिल जो है वो काफ़ी फेमस ब्रांड है, उसके लिए यहाँ पे लिखा है इसलिए कि germs expert cool and classic कि जो प्रिकली हीट्स फंगल इन्फेक्शंस होते हैं वहाँ पे काफ़ी ये पाउडर इफेक्टिव रहता है। आफ्टर that, uh, boric acid उसके अंदर ऐड किया जाता है एज ए एंटीसेप्टिक। तो एक टाइप का ये मेडिकेटेड पाउडर भी हो जाता है कि जो prickly heat and fungal infections के लिए हम यूज़ करते हैं। So body powders, after that उसकी जो फार्मूला है कि टाल्क यूज़ करेंगे हम, अ, colloidal kaolin, uh, colloidal silica, magnesium carbonate, aluminium stearate, boric acid and perfume. तो ये हो गई उसकी की formula of a BODY POWDER। आगे जानते हैं next it is a BABY TALCUM POWDER। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। BABY TALCUM POWDER के बारे में भी क्वेश्चंस पूछा जाता है कि write a short note on a BABY TALCUM POWDER। तो अच्छे से आपको शॉर्ट नोट लिखनी होती है या फिर describe in brief about the BABY TALCUM POWDER। तो उसके अंदर कितना कंटेंट आपको लिखना है और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए क्या पूछा जाएगा वो हम जानते हैं। So BABY TALCUM POWDER is made from talc, a mineral made up mainly of the elements magnesium, silicon and oxygen.
सो ये भी पूछा सकता है, जा सकता है कि which of the following is made up of mainly the elements like magnesium, silicon and oxygen. It is a talc. और what is the composition of talc? तो टाल्क के अंदर कौन से तीन इंग्रेडिएंट्स प्रेजेंट है? तो एक है मैग्नीशियम, ओके, सिलिकॉन प्रेजेंट है उसके अंदर एंड ऑक्सीजन। ये तीन इंग्रेडिएंट्स मिक्स होकर तैयार करते हैं हमारा talc. As a powder it's absorb the moisture well and helps cut down of friction, making it useful for keeping skin dry and helping to prevent the rashes. Baby powder is an astringent powder used for preventing a diaper rashes and for the cosmetic use. Okay, so, uh, जो स्मॉल बेबीज के लिए डायपर्स वगैरह जो यूज़ किए जाते हैं तो उसके कारण उनकी जो स्किन होती है वो काफ़ी सॉफ्ट होती है, तो वो स्किन ऊपर, uh, जो है वो रैशेस होने के चांसेस है। ओके, स्किन पे जो अलग-अलग रैशेस हो जाते हैं तो उसको प्रिवेंट करने के लिए भी इस टाइप के जो बेबी पाउडर्स जो है वो यूज़ किए जाते हैं। जो ये यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो फेमस ब्रांड है कि जॉनसन बेबी पाउडर बहुत ही फेमस ब्रांड है for the BABY TALCUM POWDER। तो specially, uh, to prevent the diaper rashes we use for the small babies. It may be compose of talcum, in which case it also call a talcum powder और कॉर्न स्टार्च। तो ये है उसके मेन इंग्रेडिएंट। बट यहाँ पे एक कंडीशन के boric acid is not use in BABY TALCUM POWDER because it is harmful for the skin of baby. जो स्मॉल चिल्ड्रंस होते हैं, स्मॉल बेबीज होते हैं, उनकी जो स्किन होती है वो काफ़ी सेंसिटिव होती है। ओके, सो सेंसिटिव स्किन होती है, प्लस काफ़ी सॉफ्ट और, अ, एकदम से काफ़ी सॉफ्ट स्किन होती है, तो वो स्किन जो है वो ये बोरिक एसिड के कारण डैमेज होने के चांसेस है, जिसके कारण हम ये जो बेबी टेलकम पाउडर्स होते हैं इसके अंदर बोरिक एसिड यूज़ नहीं करते। और यहाँ से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी पूछा गया है एग्जाम के अंदर कि which of the following ingredient is not added in a BABY TALCUM POWDER, तो it is a boric acid. और उसका रीज़न है it is harmful for the skin of a baby, because जो स्मॉल बेबीज़ की जो स्किन होती है वो काफ़ी सेंसिटिव होती है और फिर बोरिक एसिड डालने से उनकी स्किन जो है वो डैमेज होने के काफ़ी चांसेस रहेंगे, जिसके कारण हम बोरिक एसिड उसके अंदर ऐड नहीं करते। BABY POWDER can also be use as a dry shampoo, cleaning agent to remove the grease stain and also as a freshener. कि जो स्मॉल बेबीज होते हैं उनको काफ़ी फ्रेशनेस फील हो, फिर, अ, क्लींजिंग, एक क्लीनिंग प्रोवाइड करें आप अच्छे से उनके बॉडीज़ की, and as a dry shampoo भी आप यूज़ कर सकते हैं तो रिमूव द ग्रीस स्टेन्स। तो इसके पर्पज से भी हम ये बेबी पाउडर्स यूज़ करते हैं for the small childrens. After that talcum powder is a dangerous if inhale since it may be cause, uh, aspiration pneumonia और ग्लूकोमा। तो ये आपको खास एक इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखना है कि जो बेबी, अ, पाउडर्स वगैरह है वो कई बार डेंजरस है if, okay, यहाँ पे लिखा है if inhale, मतलब कि कई बार समझो कि इनहेल हो जाए, अ, श्वास में चली जाए स्मॉल बेबीज के, तो उनके कारण वो क्या हो सकता है, इट कोज एस्पायरेशन न्यूमोनिया और granuloma. So respiratory tract related main disorders है, डिसीज है, तो वो हो सकते हैं, तो आपको रखनी पड़ती है एक केयर। ओके, तो जब आप, अ, स्मॉल बेबीज के चेहरे पे आप ये पाउडर्स अप्लाई करें या फिर कोई भी बॉडी पार्ट्स पर अप्लाई करें, तो आपको एक ध्यान रखना है कि वो जो है वो पाउडर को इनहेल ना करे, या फिर उनके नोज़ के आसपास जब आप ये पाउडर अप्लाई करते हो तो काफ़ी केयर के साथ अप्लाई करना चाहिए to provide proper safety. Okay, ये है एक आपके लिए safety point of a baby talcum powder. After that severe, uh, severe cases में lead to chronic respiratory problem और इवन डेथ। कि ऐसे कई केसेस भी देखे गए कि जिसके कारण, अ, क्रोनिक रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम होते हैं और sometime it may cause the death. So carefully आपको यूज़ करने हैं। Uh, particle in corn starch powder are larger and less likely to, to be inhale, तो जिसके कारण कई बार कॉर्न स्टार्च को प्रीफर किया जाता है ओवर द टैल्क, बिकॉज जो टैल्क है उसकी पार्टिकल साइज बहुत ही फाइन है, तो उसके ऑप्शन में आप जो है वो, अ, कॉर्न स्टार्च यूज़ करते हैं तो उसके पार्टिकल कैसे है, लार्जर, तो वो जो है वो, अ, less likely to inhale by the small babies. Uh, some studies have found a statistical relationship between talc applied to the perineal area by women and incidence of ovarian cancer. तो एक स्टडी में ऐसा भी पाया गया कि जब, अ, पेरिनियल एरिया के अंदर जब ये पाउडर्स अप्लाई किए जाते हैं बेबी टेल्कम पाउडर, तो इसके कारण कई बार, अ, इंसिडेंस पाए गए हैं in women about the ovarian cancer. However, there is not, uh, a consensus that this, uh, the two are linked. मतलब कि फिर भी ऐसे कोई ऐसे पुख्ता कोई ऐसे सबूत नहीं है कि जिसके कारण उसके कोई हार्मफुल ज़्यादा इफेक्ट्स हो। बट आगे जो हम देखेंगे उसके अंदर है कि in 2017 over 1000 US women sued Johnson and Johnson for covering up the possible cancer risk with its baby powder product. The company discontinued the sales of talcum powder in the United States and Canada in 2020. तो यही जो रीसेंट में जो कंट्रोवर्सी हुई थी रिगार्डिंग जॉनसन एंड जॉनसन कि जो ओवेरियन कैंसर होने के अलग अलग किस्से जो वो पाए गए थे, तो उसके कारण कंपनी ने डिसकंटिन्यू किया sales of talcum powder in the United State and Canada in 2020। तो ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट जीके पॉइंट भी बन सकता है regarding this baby talcum powder. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नॉलेज है आपके लिए, वो जानना है काफ़ी ज़रूरी है। सो पाउडर्स के बारे में यहाँ पे लेक्चर कंप्लीट होता है। आगे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट COSMETICS PART-9 के अंदर COSMETICS फॉर द हेयर। तो हेयर के लिए जो हम अलग अलग COSMETICS यूज़ करते हैं, लाइक शैम्पू प्रिपरेशंस यूज़ करते हैं, hair tonic, hair conditioner, hair colourants, hair colour remover, hair grooming preparations, फिर डेपिलेटरीज एंड एपिलेटरीज हम यूज़ करते हैं कि जो हेयर रिमूवर क्रीम्स वगैरह के अंदर आते हैं, shaving soap, cream and hair wave set. तो ये जो अलग अलग ये कॉस्मेटिक ब्रांड्स है कि जो specially beautification of hair, okay. सबसे पहले हमने पढ़ा कि जो फेस की फेस प्लस स्किन की जो सुंदरता के लिए जो कॉस्मेटिक यूज़ होते हैं उसके बारे में हमने डिटेल में पढ़ा था। आगे हम स्टार्ट करेंगे हेयर, because स्किन के साथ साथ कॉस्मेटिक में ज़रूरी है आपका जो हेयर है उनको भी काफ़ी सुंदर दिखना, अट्रैक्टिव दिखना, तो उसके लिए भी हम वेरियस कॉस्मेटिक ब्रांड्स यूज़ करते हैं। तो वो लेक्चर रहेगा हमारा नेक्स्ट COSMETICS PART-9। सो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, PHARMAROCKS वीडियोस को शेयर कीजिए। Also use the PHARMAROCKS mobile app, download the PHARMAROCKS Android application on Google Play. आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप्स भी ज्वाइन कर सकते हैं by send your name, city name and WhatsApp it to nine four two six one eight zero eight three six की जो PHARMAROCKS के व्हाट्सएप ग्रुप्स अवेलेबल है। अगर आपको कोई और क्वेरी हो तो you can also contact to Amar Rawal, owner and founder of PHARMAROCKS, the way of success, on his personal WhatsApp number nine zero one six three one two zero two zero. So good luck and all the best.